तो गाइस, काफी लंबे समय से जो आप इंतजार कर रहे थे वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। आपका pm kisan पोर्टल में जो पेंडिंग बाय स्टेट का जो एरर शो हो रहा था वो सॉल्व हो चुका है। ज्यादातर किसानों का सॉल्व हो चुका है और जिनका नहीं हुआ है उनका भी होने वाला है। हम आपको लाइव आज दिखाएंगे कि हम हमारे में भी वो एरर शो हो रहा था और वो ठीक हो चुका है। हमारे में क्या था कि हमारे में वहां पे एरर शो हो रहा था correction is pending by state, जिसकी वजह से हमारी पांच ही किस्त आई थी, पांचवी किस्त भी रुक गई थी और वहां पे एरर शो हो रहा था correction is pending by state. तो अब क्या हुआ है, अब उस पर काम चालू हो गया है और वहां पे वो एरर वहां से हट गया है और अब वहां पे लिख के आ रहा है RFT generated, यानी कि रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफर हो चुका है और बहुत जल्दी ही वहां पे FTO का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलेगा, यानी कि इस हफ्ते के अंदर अंदर आपके पैसे आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, तो आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है। तो चलिए हम आपको लाइव दिखाते हैं कि वहां पे क्या एरर आ रहा था और अब क्या आ रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं।
क्रोम ब्राउजर को आपको ओपन कर लेना है। तो चलिए हम ओपन कर लेते हैं। ये देखिए हमने अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया है। इसके बाद में आपको यहाँ पे टाइप करना है pm kisan. तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको सिंपली फर्स्ट वाली लिंक पे क्लिक कर देना है। ओके आ जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जी ने अट्ठारह हजार करोड़ रुपए नौ करोड़ किसानों के खाते में पच्चीस तारीख को बारह बजे ट्रांसफर कर दिए हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हो, अगर आपका भी फॉर्म भरा हुआ है और आपके भी पैसे आते हैं तो आप भी चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले हम आपको वो दिखा देते हैं कि जिन किसानों के पैसे आए हैं, तो इसके लिए चेक करने के लिए आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरह से ये साइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे सिंपली अपना आधार नंबर डाल के आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, मोबाइल नंबर से भी कर सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो, और यहाँ पे आप अपने अकाउंट नंबर से भी चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे इनका टोल फ्री नंबर भी दिया हुआ है, किसी तरह की हेल्प लेनी हो तो आप इस पे भी कॉल कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको आधार नंबर से चेक करके दिखा देते हैं। आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे गेट डाटा पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पे आधार नंबर डाल के इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। तो आपको यहाँ पे आप अपना देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो फार्मर का नेम भी आ रहा है, उनका मोबाइल नंबर भी, आधार नंबर और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पे आ रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे इनका एक्टिव है और यहाँ पे ये पीएमएफ स्टेटस भी आप देख सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे bank status farmer record has been accepted by PMS. तो जिन किसानों का यहाँ पे पेंडिंग बाय स्टेट आ रहा था तो उनका भी ठीक हो चुका है, वो भी हम आपको अभी दिखाएंगे।
अभी पहले इनका आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो जो सातवां इंस्टॉलमेंट है उसका एफटीओ यहाँ पे जनरेट हो चुका है। तो एफटीओ का जो होता है पेमेंट, ये आपका फंड ट्रांसफर ऑर्डर होता है, यानी इसके लगने के बाद एक दो दिन में ही पेमेंट आपके अकाउंट में पहुंच जाता है। तो जब भी आपका एफटीओ जनरेट हो जाए तो आप समझ लो दो दिन के अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इनकी सातवीं इंस्टॉलमेंट का एफटीओ जनरेट हो चुका है। तो जो 25 तारीख को जो फंड ट्रांसफर किया है वो उन किसानों का पैसा आ चुका है। अगर आपका भी आता है तो आप भी इसी तरह से चेक कर सकते हैं, बट आपका सब कुछ इस तरह से सही होना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हो सारी डिटेल अगर आपकी ओके होगी तो आपकी सातवीं इंस्टॉलमेंट यहाँ पे आ जाएगी। तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि जो जिन जिन किसानों का पीएमएसवाई में यहाँ पे जो था आपका वो पेंडिंग बाय स्टेट लिख के आ रहा है, तो वो ठीक हुआ है या नहीं हुए, तो चलिए उसको आपको दिखा देते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे उनका आधार नंबर डालना होगा और उसके बाद में आपको गेट डाटा पे क्लिक कर देना है। तो गाइज आप देख सकते हो ये था इनका, इनकी इंस्टॉलमेंट जो रुकी हुई थी, तो यहाँ पे इनका जो चलता आ रहा था काफी लंबे समय से, यहाँ पे इनका वो लिखा हुआ आ रहा था correction by pending by state जो था वो काफी दिन से एरर यहाँ पे शो हो रहा था, वो यहाँ पे देख सकते हो आप वो ठीक हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पे farmer record has been accepted. तो जो फंड ट्रांसफर हुआ है उसके साथ साथ में वो डिटेल भी इनकी यहाँ पे ठीक हो चुकी है। और गाइस आप देख सकते हो इनकी पांच ही इंस्टॉल पे ये रुक गया था। आप यहाँ पे देख सकते हो R F T sign by state for fifth instalment, यानी आर एफ टी साइन हो चुका है। तो दो चार दिन में ही ये ठीक हो जाएगा। अगर आपके में भी ये आर एफ टी साइन इस तरह से कुछ लिखा आ रहा है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये आर एफ टी का मतलब होता है रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफर। तो ये बहुत जल्दी इन्होंने यानी कि आपकी स्टेट ने रिक्वेस्ट भेज दी है फंड ट्रांसफर के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, और ये बहुत जल्दी ही आपका एफटीओ जनरेट हो जाएगा और उसके अंदर में दो तीन दिन के अंदर में आपका पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो जिन किसानों का यहाँ पे जो पेंडिंग बाय स्टेट लिखा आ रहा था वो ठीक हो चुका है गाइस, आप अपना चेक कर सकते हो और आप भी इसी तरह से अपना चेक कर सकते हो। अगर आपका रिकॉर्ड यहाँ पे इस तरह से कुछ एक्सेप्टेड हो चुका है तो आपका पैसा बहुत जल्दी ही आने वाला है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, हम आपके सवाल का आंसर जरूर देंगे। So guys thank you for watching this video.